नमस्कार, कैसे हैं आप? आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक डिलीशियस रेसिपी जिसका नाम है Chicken Biryani. तो चले kitchen में। Chicken Biryani बनाने के लिए सबसे पहले हमने चार मीडियम साइज की प्याज ली है और उनको हमने इस तरह से बारीक स्लाइसेस में काट लिया है। ये दो चम्मच कुकिंग ऑयल है जिसको हमने कढ़ाई में अच्छे से गर्म कर लिया था। गैस हमारा फुल है और इस तरह से हम इस प्याज को लाल कर लेंगे। सारी प्याज हम एक ही बार में लाल कर लेंगे। प्याज हमारी लाल हो रही है। गैस के फ्लेम को हमने फुल रखना है। देखिए प्याज हमारी लाल हो चुकी है। अब हम इसे एक plate में निकाल लेंगे। देखिए कितना अच्छा कलर आया है प्याज का। थोड़ा सा समय हमें प्याज लाल करने में लगता है। अब ये हमारे पास आधा किलो चिकन है और इसमें मैं एक चटनी जो मैंने हरे धनिए की, पुदीने की और थोड़ा सा अदरक लहसुन मिला के ग्राइंड की है, पीसी है, उसको हम उस चटनी को इसमें चिकन में मिला रहे हैं। आप चाहें और अब मैं इसमें मिला रही हूं आधा चम्मच हल्दी और ये हमारे पास देगी मिर्च है जो मैंने एक चम्मच लिया है। आप ज्यादा भी ले सकते हैं अगर तीखा खाते हैं तो। और आधा चम्मच ही मैंने इसमें नमक मिलाया है। और ये हमारे पास भुना हुआ जीरा है जो मैंने एक चम्मच के करीब इसमें डाला है। और ये हमारे पास ब्लैक पेपर है, काली मिर्च है जो हमने बारीक घर में पीसी थी, एक चम्मच के करीब हम इसमें डाल रहे हैं। और चार पांच ही हम इसमें हरी इलायची डाल रहे हैं। ये दो मोटी इलायची हैं। और ये हमारे पास दालचीनी और कुछ हरी काली मिर्च है, लौंग है और एक दो आप जावित्री भी इसमें डाल सकते हैं। इस तरह से आप मोटे जितने मसाले आते हैं, गरम मसाले, वो इसमें डाल सकते हैं। हमने इसमें डाला है थोड़ा सा धनिया और थोड़ा सा पुदीना, क्योंकि Biryani में जो टेस्ट आता है वो पुदीने का बहुत ही अच्छा आता है। और ये हमने डाला है इसमें तेज पत्ता। मैंने दो पीस कर दी हैं, आप चाहे तो एक ही में ऐसे डाल सकते हैं। और ये आधी कटोरी हमारे पास दही है। दही बहुत जरूरी है, ये ऑप्शनल नहीं है, ये आपको डालनी ही है जरूर। और एक नींबू का रस इस तरह से छान के डालें ताकि बीज ना आए। पूरा एक नींबू का रस हमें इसमें डालना है। मैं फिर बोलूंगी, दही ऑप्शनल नहीं है, दही आप जरूर डालें। मेरे फ्रेंड्स, दही का जो टेस्ट आता है Biryani में, वाओ, सच में Biryani बहुत tasty बनती है।
इन सबको हम अच्छे से मिला देंगे। अब मैं इसमें डाल रही हूं जो हमने चार प्याज ब्राउन किया था उसमें से दो प्याज, आधी प्याज ही डालनी है, सारी नहीं डालनी है। सारी डालेंगे तो हमारी Biryani का स्वाद मीठा सा हो जाएगा। और इन सबको हम मिला लेंगे। और ये हमारे पास फूड कलर है जो हमने पानी में थोड़ा सा इसको घोल दिया था और हमने इस फूड कलर को भी इसमें डाल दिया है। और ये हमारे पास है केवड़ा, ये देखें। और हम केवड़े का स्वाद तो आप जानते ही हैं सब कि Biryani हो और केवड़ा ना हो, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। अब हम इन सबको अच्छे से मिला लेंगे। आप चाहें तो चिकन के <clears throat> पीसेस में बीच बीच में कट भी लगा सकते हैं, मैंने नहीं लगाए हैं। अब हम इसे मैग्नेट करने के लिए एक घंटे के लिए फ्रिज में रख दें, बाहर रख दें, वो आपकी इच्छा है। फ्रिज में रख दें और भी अच्छा है। ढक दिया है और एक घंटे के लिए हमने इसे छोड़ दिया है। आप देखिए, मैंने यहाँ पर एक पतीले में पानी चढ़ा रखा है जो बॉईल हो रहा है, और जो नींबू हमने डाला था ना उसमें, उसी का छिलका हम इसमें डाल रहे हैं। ये तेज पत्ता है, चार पांच हमने हरी मिर्च, मोटी इलायची, दालचीनी सब डाल दिया है इसमें। और ये हमारे पास है, क्या है भला, देसी घी। यस, ये हमने एक चम्मच इसमें देसी घी डाला है ताकि हमारे चावल खिले खिले बने। ये देखिए, और फिर वही आ गया हमारा केवड़ा। ये तो जरूरी है, इसकी खुशबू तो बस। और ये हमारे पास है आधा किलो बासमती राइस जो हमने भिगोए थे एक घंटा। आप दो घंटे भिगोएं तो और भी अच्छा है। मेरे फ्रेंड्स, आप चावलों को भिगोएं तो बहुत अच्छे बनेंगे क्योंकि फूल जाते हैं। हमने बासमती राइस अपने डाल दिए हैं। अब हम इसे चला रहे हैं हल्का सा, ज्यादा नहीं चलाना है, नहीं तो चावल टूट जाते हैं, ध्यान रखें आप भी। देखें, अब मैं इसमें लास्ट में डाल रही हूं नमक। नमक के बिना तो बनेगा नहीं स्वाद, तो हमने इसमें डाला है एक चम्मच नमक। अब हम फिर से एक बार इसे चला देंगे। है ना आसान Biryani banana. अब ये हम आते हैं, जब तक चावल बॉयल हो रहे हैं, हमारा जो चिकन है वो भी मैग्नेट हो चुका है, देखिए। और ये हमने जो ऑयल में अपनी प्याज को फ्राई किया था, हम बिल्कुल वेस्ट नहीं कर रहे हैं यहां पर कोई भी चीज, ये वही ऑयल है। और इसी ऑयल में, इतने से कम ऑयल में ही हमारी बनेगी Biryani. ये देखिए, दो चम्मच सिर्फ हमने ऑयल लिया है। देखिए, टोटल हमारी Biryani में लगेगा सिर्फ तीन चम्मच ऑयल। और अब देखें ये हम सारा का सारा मैग्नेट किया हुआ चिकन जा रहा है उस ऑयल में जो गर्म हो चुका है। देखें, वाह क्या कलर है, आ रहा है ना मुंह में पानी, सच में। ये देखिए, कोई मेहनत नहीं है, कोई टेंशन नहीं है। किसी को नहीं भी आती बनानी तो जब आप इस वीडियो को देखेंगे ना, ओहो एकदम से बना लेंगे Biryani. नहीं तो लगता है Biryani banana कितना difficult है। अब मैं इसमें कुकर में दो सीटी लगाऊंगी। सिर्फ कितनी सीटी? दो सीटी। दो सीटी हमारी लग गई है। चिकन हमारा देखिए कितना अच्छा कलर आया है, वाह, है कोई मेहनत। अब इसमें हल्की सी कसर है चिकन में और वो हमें रखनी भी है, पूरी तरह से हम इसे नहीं गलाना। चिकन हमारा हल्का सा कच्चा है, बिल्कुल ना के बराबर। अब हमें लग रहा है इसमें ग्रेवी थोड़ी कम है, तो मैंने एक छोटा सा टमाटर लिया है, उसको चॉप कर लिया है। आप मिक्सर ग्राइंडर भी कर सकते हैं, मैंने चॉप किया है। आपके पास चॉपर हो तो चॉपर से करें। और हल्का एक छोटा टमाटर, ज्यादा नहीं लेना आप लोगों ने, ताकि ग्रेवी क्या हो जाए, थिक हो जाए। देखिए कलर भी अच्छा आ गया। अब इसमें हम कुकर का ढक्कन लगा रहे हैं। यहां पर मेरे फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा कि हमने सीटी नहीं लगानी है इसमें, सिर्फ इसको गैस पर ऑन करके दो सेकंड के लिए रख देना है, सीटी नहीं लगानी है। बस इस तरह से विसल हल्की सी स्टीम निकलनी चाहिए, बस इतना ही इसको पकाना है। सीटी आने से पहले इसको खोल देना है। सीटी हमने आने नहीं दी, हम इसको खोल रहे हैं। देखिए क्या जादू होता है हमारा। अरे वाह, ये तो जादू हो गया, कितना अच्छा कलर आया है। आप चाहे ना तो इस चिकन को ऐसे ही रोटी के साथ खा सकते हैं। सच में आप इसको तंदूरी रोटी के साथ या नॉर्मल रोटी के साथ ऐसे भी खाएंगे, बहुत अच्छा लगता है। अब मैं इसमें डाल रही हूं धनिया। ये धनिया आप कहेंगे बार बार आ जाता है, लेकिन धनिया की जो खुशबू होती है, ओ हमारे भारतीय लोग तो धनिया बहुत यूज करते हैं, हरा धनिया। और हरी धनिया जैसी हमने डाला, अब हम डाल रहे हैं इसमें वही राइस जो हमने बॉईल किए थे। ओ हमारा गलती से यहाँ पर नींबू का छिलका चला गया, लेकिन कोई बात नहीं, हम खाना बनाते हैं ना तो ये छोटी छोटी चीजें तो हो जाती हैं। लेकिन हमने वो नींबू का छिलका बाहर निकाल दिया और राइस डाल दिए कुकर में। अब देखिए क्या करना है हमें, इस तरह से हम फैला देंगे।
अच्छा लग रहा है ना देखने में? अब फिर से हमारा धनिया और पुदीना। ओ, पुदीने की खुशबू तो क्या कहने। अब हमने इसमें धनिया और पुदीना दोनों डाल दिया है और थोड़ा सा हम डाल रहे हैं फूड कलर। और आपको याद होगा जब हमने चावल पकाए थे तो उसमें से निकला था चावल का पानी, और ये हमने डाला है फिर से वही केवड़ा। और ये बाकी प्याज हमारी, क्योंकि दो प्याज तो हमने मैग्नेट के टाइम यूज की और ये दो प्याज जो बची थी वो हम अब डाल रहे हैं। टोटल हमारी कितनी प्याज लगी? चार। ये ध्यान रखिएगा आप। आप चाहे तो इसमें ऊपर मसाले डाल सकते हैं, मैंने नहीं डाले हैं। और और ये आ गया हमारा देसी घी। वाओ! और थोड़ा सा पानी लेना है, हार्डली दो चम्मच, दो टीस्पून आप इसमें वो, वो पानी है जो चावल का पानी हमने चावल को बॉईल करने के बाद बना था। अब हम इसमें सिर्फ एक सीटी लगाएंगे और वो सीटी भी नहीं लगेगी पूरी, जैसे कि पहले किया था हमने। सीटी लगने से पहले ही हमने कुकर को खोल दिया था, यानी कि दम पे पकाया था। देखिए Biryani हमारी तैयार हो चुकी है। बिल्कुल समय नहीं लगा, बिल्कुल टाइम नहीं लगा, Biryani हमारी रेडी है। अब हम इसे plate में सर्व करेंगे, निकालेंगे। देखिए क्या कलर आया, वाह! मेरे को तो देखते ही मुंह में पानी आ रहा है, दिल कर रहा है बस अभी खा लो इसको। क्या Biryani है, देखिए क्या कलर है, ना कोई टेंशन ना कोई झंझट, Biryani हमारी रेडी हो चुकी है। मैंने इसमें ज्यादा मसाले नहीं डाले हैं, आप चाहें तो ज्यादा स्पाइसी खाते हैं तो यूज कर सकते हैं। इसे चटनी के साथ, दही के रायते के साथ, सच में जब आप इसे खाएंगे ना तो मुझे जरूर याद करेंगे। सच में इतनी tasty Biryani बनी है। Biryani हमारी रेडी है। कलर देखिए कितना अच्छा है। मैं आपको एक बात कहना चाहूंगी, मैं अच्छी अच्छी रेसिपी आपके लिए लेकर आती हूँ। कम से कम आप subscribe तो जरूर कीजिए, वीडियो को देखिए सही, like और share भी कीजिए, ताकि मुझे अच्छा लगे कि आपको हमारी वीडियो पसंद आती है। तो मेरी रिक्वेस्ट है आपसे, हमारी Biryani रेडी है, आप इसे एंजॉय करें और मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं कि Biryani आपको कैसी लगी, और हमारी वीडियो को like और share करें और हमारे channel को subscribe जरूर करें। Thank you.